नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे एचटीएमएल के बहुत ही इम्पॉर्टेंट कंसेप्ट जिसका नाम है टेबल्स। जी हाँ, तो टेबल्स के बारे में हम कंप्लीट इंफॉर्मेशन लेंगे इस वीडियो में, और इस वीडियो को देखने के बाद आपको टेबल से रिलेटेड वेब पेजेस में कैसे काम किया जाता है इसमें कोई प्रॉब्लम फ्यूचर में नहीं आएगी। तो इस वीडियो को आप पूरा देखें ताकि आपका पूरा का पूरा कंसेप्ट HTML tables का क्लियर हो सके। तो चलिए सबसे पहले हम बात करते हैं टेबल्स होते क्या है। दोस्तों, आपने देखा होगा कई जगह डेटा को रिप्रेजेंट किया जाता है कुछ टेबल के फॉर्मेट में। समझने के लिए इस एग्जाम्पल को देखिए। इस डेटा में हमने पहले कॉलम में कंपनी, दूसरे में उस कंपनी का कॉन्टैक्ट पर्सन और तीसरे कॉलम में country of that company mention किया है। तो यहाँ से इस टेबल को पढ़कर देखकर बहुत ही आसान तरीके से समझा जा सकता है कि कौन-कौन सी कंपनीज है और किस कंपनी का कॉन्टैक्ट पर्सन और कौन है और कंट्री कौन सी है इस कंपनी की। सो, इस तरह के डेटा को टेबुलर फॉर्मेट में रिप्रेजेंट करने के लिए एचटीएमएल के अंदर एक एलिमेंट होता है जिसे कहते हैं टेबल। तो चलिए सीधा मैं एग्जाम्पल की तरफ चलता हूं और यहाँ इस एग्जाम्पल में आप देख सकते हो कि हमने लिखा है टेबल एलिमेंट। तो टेबल स्टार्ट करने के लिए हम टेबल एलिमेंट यूज करते हैं। यहाँ देखो टेबल एलिमेंट के अंदर हम सबसे पहले यूज करते हैं एक टी आर। टी आर देखिए कितने हैं, एक, दो और तीन। तो टोटल इस टेबल के अंदर तीन टी आर है। टी आर का मतलब होता है टेबल रो। तो आपके टेबल में कितने रो है, तीन रो है। ऑलराइट, इसके बाद हमारा है टी एच। टेबल रो के अंदर जो पहला वैल्यू है वो है टी एच के अंदर। टी एच का मतलब होता है टेबल हेडर। तो यहाँ आप देख सकते हो कि ये जो टॉप में ये वाला जो पोर्शन है, क्योंकि ये हेडिंग है इस पार्टिकुलर कॉलम का, इसे हम यूज करते हैं टी एच के अंदर। टी एच मतलब टेबल हेडर, और ये पहला रो है तो पहले रो के अंदर टी एच में कंपनी, फिर कॉन्टैक्ट और फिर कंट्री, कुछ इस तरीके से यहाँ पर किया गया है, कंपनी, कॉन्टैक्ट और कंट्री। नीचे वाले जो टेबल के सेल्स है वो नॉर्मल सेल्स है, ये बोल्ड नहीं है दोस्तों। बोल्ड क्यों नहीं है? क्योंकि बोल्ड जो होते हैं वो हेडिंग्स में लगाए जाते हैं। तो यहाँ देखिए नीचे हमने टी डी यूज किया है। टी डी का मतलब होता है टेबल डेटा, टेबल सेल भी आप इसे कह सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर दो रिकॉर्ड यहाँ पर इन्होंने बनाया हुआ है। इसको मैं फटाफट ट्राई it yourself में दिखा देता हूँ आपको।
देखिए यहाँ पर एक Table बन चुका है और Table के अंदर पहला जो रो है उसमें हेडिंग आ गया। हेडिंग आप देख सकते हो सेंटर में आता है बाय डिफॉल्ट। ओके, और ये आपके दो रो है, फर्स्ट और ये सेकंड, और ये आपका यहाँ पर कोड किया हुआ है। इसको आगे मैं एग्जाम्पल को और अच्छे से समझाऊंगा। नेक्स्ट हमारा है Table सेल। Table सेल जो मैंने आपको बताया टीडी के अंदर होता है। देखिए यहाँ पर टीडी के अंदर ये Table Cells आ गया। टेबल रो मैंने आपको बताया टेबल रो टी आर के थ्रू रिप्रेजेंट किया जाता है और Table Headers को टी एच के थ्रू रिप्रेजेंट किया जाता है। तो I hope this is very simple example और आपको ये एग्जाम्पल क्लियर हो गया होगा। अब हम नेक्स्ट बढ़ते हैं। आ, ये देखिए यहाँ पर एक एक्सरसाइज भी दिया हुआ, ये आप खुद से करना और अगर प्रॉब्लम होती है तो आप मेरे को कमेंट में पूछ सकते हो। तो नेक्स्ट जो हमारा है, नेक्स्ट पेज पे चलते हैं, हम पढ़ेंगे Table Borders के बारे में। तो देखिए अभी हमने चेक किया एग्जाम्पल में, Table जो था उसमें ये डबल लाइंस के बॉर्डर्स थे जो बाय डिफॉल्ट Table का डिफॉल्ट नेचर होता है। तो अगर एक मैं इस Table को का कलर जैसे मैं सी एस एस के थ्रू देना चाहूँ तो हम यहाँ से टारगेट करते हैं Table या टी एच या टी डी, इनका जो बॉर्डर प्रॉपर्टी है वो आपका वन पिक्सल सॉलिड ब्लैक हो जाए। मतलब अगर इसका जो बॉर्डर है हमने यहाँ पे सपोज टू कर देते हैं तो कुछ इस तरीके से हमारा Table बन जाता है। तो ये हमारा default nature of the table है जो मैंने पहले भी बताया। चलिए अब इसमें भी बताने की कोशिश क्या कर रहे हैं कि अगर आप Table को दो लाइंस की जगह सिंगल लाइन में कन्वर्ट करना चाहते हो तो आप उसमें प्रॉपर्टी यूज कर सकते हो जिसका नाम है बॉर्डर कोलैप्स और इसकी वैल्यू होती है कोलैप्स। तो ये देखिए अब ये जो Table कुछ इस तरीके से दिख रहा था यहाँ पर, अब Table आपको दिख रहा है इस तरीके का, बिल्कुल प्लेन। तो यहाँ पर देखिए इस एग्जाम्पल को मैं करके दिखा देता हूँ। ये देखिए यहाँ पे ये कोलैप्स्ड बॉर्डर का एग्जाम्पल है और यहाँ पे हमने बॉर्डर कोलैप्स प्रॉपर्टी यूज की है। अगर इस प्रॉपर्टी को आप हटा देते हो और रन करते हो तो ये देखिए बाय डिफॉल्ट डबल लाइंस आ जाता है। ओके, तो बॉर्डर कोलैप्स एक बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है दोस्तों, जिसका यूज करके आप कुछ इस तरीके के लाइंस वाला Table बना सकते हो। नेक्स्ट हमारा है कि Table को अगर आप स्टाइल देना चाहते हो Table, तो आप इसमें बॉर्डर का यूज कर सकते हो। अब इस एग्जाम्पल में आप देखिए हमने टी एच और टी डी का बैकग्राउंड कलर ब्लू कर दिया। ओके, तो जो टेबल हेडर है या जो Table Cells है वो ब्लू कलर में तो हो गए और जो बॉर्डर है उसका कलर हमने व्हाइट कर दिया। तो कुछ इस तरीके का आपको Table डिस्प्ले हो जाएगा।
अगर आप कुछ और अलग डिजाइन्स बनाना चाहते हो, जैसे राउंड Table Borders करना चाहते हो, तो आप इसके लिए बॉर्डर रेडियस प्रॉपर्टी का यूज कर सकते हो। और आप देखोगे कि जो भी टी डी है या टी एच है या Table है, उन सबके बॉर्डर्स कॉर्नर्स आपके राउंड हो जाते हैं। इसी डिजाइन को थोड़ा और बेटर करने के लिए हम Table के बॉर्डर को हटा देते हैं और ये जो बॉर्डर रेडियस है सिर्फ और सिर्फ टी एच और टी डी में अप्लाई कर सकते हैं। उससे देखिए कुछ इस तरीके का आपको पेबल डिजाइन क्रिएट हो जाएगा। अगर आपको टेबल्स के बॉर्डर सॉलिड ना चाहकर डॉटेड, डैश, डबल, ग्रूव ऐसे चाहिए तो आप बॉर्डर स्टाइल प्रॉपर्टी का यूज कर सकते हो। इसका यूज कैसे करते हैं? बॉर्डर स्टाइल डॉटेड, तो अगर हम डॉटेड कर देंगे तो ऑटोमेटिकली हमारा जो बॉर्डर है सॉलिड की जगह वो डॉटेड में कन्वर्ट हो जाएगा। अब कलर अगर हमें चेंज करना है तो देखिए बॉर्डर के कलर को चेंज करने के लिए हमारे पास प्रॉपर्टी होती है बॉर्डर कलर। तो यहाँ देखिए बॉर्डर कलर हमने ब्लू वाला दिया है, तो कल Table हमारा कुछ इस तरीके से बन जाएगा। एक्सरसाइज आप पर छोड़ता हूँ, आप कर लीजिएगा। नेक्स्ट हम देखेंगे कि Table जो हम बनाते हैं एचटीएमएल के अंदर उसके साइजेज कैसे होते हैं। तो देखिए समटाइम्स Table आपका कुछ इस तरीके का भी हो सकता है। अब इस तरीके का मतलब क्या है, ये पहला कॉलम और तीसरा कॉलम तो छोटे-छोटे हैं, लेकिन बीच का कॉलम बड़ा है। Table कुछ इस तरीके से भी हो सकता है, पहला कॉलम और तीसरा कॉलम बराबर है और बीच वाला उनसे आधा है। और तीसरे डिजाइन में आप देख सकते हो कि ये इतना बड़ा पहला कॉलम है, दूसरा और तीसरा जो कॉलम है वो छोटे-छोटे हैं। तो स्टाइल का यूज करके, जिसमें आप विड्थ और हाइट मेंशन करके अपने Table को कुछ इस तरीके से बना सकते हो। कैसे, चलिए देखते हैं। यहाँ पे इस एग्जांपल में Table की हमने विड्थ को स्पेसिफाई कर दिया हंड्रेड परसेंट और यहाँ पे हमने Table बना दिया, तो ये हमारा एक नॉर्मल Table बन गया। नाउ अब मैं क्या करूँगा, इसके जो पहले जो हमारा Table हेडर है, इस पहले हेडर के विड्थ को सेवेंटी परसेंट कर दे रहा हूँ। तो देखिए सेवेंटी परसेंट करते ही ट्राई it your self पे चलते हैं। सेवेंटी परसेंट करते ही अब देखिए ये पहला जो कॉलम था आपका इस टोटल हंड्रेड परसेंट का सेवेंटी परसेंट वो हो जाएगा। तो ये पहला कॉलम थोड़ा सा सेवेंटी परसेंट इतना बड़ा हो जाएगा और बाकी जो आपका जो है वो इसमें थर्टी परसेंट में एडजस्ट हो जाएंगे। तो I hope ये भी आपको क्लियर हो गया। अब अगर आपको किसी Table के रो की हाइट को बढ़ाना है तो विड्थ की जगह हम क्या यूज करेंगे, हम यूज करेंगे हाइट प्रॉपर्टी का। तो यहाँ देखिए दूसरे वाले टी आर में Table रो में हमने इसकी हाइट को टू हंड्रेड कर दिया। ओके, तो कुछ इस तरीके से तरीके से आपका ये वाला जो हाइट है वो बढ़ जाएगा। चलिए एक्सरसाइज आ गया, ये भी आप कर लोगे। नेक्स्ट हम चलते हैं एचटीएमएल के Table Headers के बारे में। अब देखिए ये कुछ टेबल्स हैं, ठीक है, स्कूल्स वगैरह में आपने याद होगा, आपने किया होगा इस तरीके से आप रूटीन बनाते हो मंडे ट्यूसडे वेडनेसडे, और यहाँ पे टाइमिंग्स होती है। तो यहाँ आप देख सकते हो कि ये जो हेडिंग पार्ट है, हेडर्स टी एच जो था वो, अ, कुछ इस तरीके से अप्लाई हो गया कि हेडिंग तो उ-, इधर भी है और हेडिंग आपके कॉलम वाइज भी है, तो कॉलम एंड रो वाइज दोनों है। तो इसके लिए हम क्या ट्रिक यूज कर सकते हैं, हम टी एच को अलग-अलग रो में यूज करेंगे। तो अभी तक तो हमने सिंगल रो में किया था। देखिए इस एग्जाम्पल में टी एच को हमने सिर्फ पहले रो में फर्स्ट यहाँ पर यूज किया है। Okay alright, sorry, so this is one, this is the one. इसमें हमारा टी एच ऊपर से नीचे ये फर्स्ट सेकेंड थर्ड कॉलम में हमने यूज किया है। लेकिन अगर, अगर हम इसको वर्टिकल यूज करना चाहते हैं, ठीक है, तो वर्टिकल यूज करने के लिए टी एच को हम फर्स्ट, फर्स्ट टाइम यहाँ टी आर के फर्स्ट सेल में यूज करेंगे टी एच, फिर हमने टी डी यूज कर लिया। सेकेंड वाले रो में पहले सेल में फिर हम टी एच यूज कर लेंगे, तीसरे रो के पहले सेल में फिर से टी एच यूज करेंगे। देखिए इस एग्जाम्पल का आउटपुट कैसा आएगा। अब ये जो बोल्ड हो रहे हैं, ये, ये जो टी एच है ये पहले रो के पहले सेल, दूसरे रो के पहले सेल, तीसरे रो के पहले सेल में आ गया और आपका आउटपुट कुछ इस तरीके से बन गया। तो ऐसा Vertical Table भी आप बना सकते हो एचटीएमएल के अंदर। अब जब अलाइनमेंट की बात आ रही है तो कि बाय डिफॉल्ट जो हेडर्स होते हैं वो बोल्ड होते हैं जैसा मैंने बताया था, और सेंटर्ड भी होते हैं। लेकिन समटाइम्स आपको ये जो, अ, हेडर्स है इसको लेफ्ट में करना है होता है, तो उसके लिए आप यूज कर सकते हो टेक्स्ट अलाइन लेफ्ट। तो टेक्स्ट अलाइन लेफ्ट करते ही ये देखिए आपका जो, अ, टी एच है वो लेफ्ट साइड में आ गया। तो स्टाइल यूज करके आप टेबल्स के साथ अपने हिसाब से टेबल्स को अच्छे अच्छे डिजाइन्स दे सकते हो। अब यहाँ आप देखो समटाइम्स आपको जो हेडर होता है वो दो कॉलम्स को, Multiple Columns को, अ, कैप्चर कर लेता है। तो उसके लिए हम क्या यूज करते हैं, हम उसके लिए प्रॉपर्टी यूज करते हैं Colspan. तो Colspan बताता है कि कितने कॉलम तक वो स्पैन हो जाए। तो यहाँ आप देखो नेम जो है कितने कॉलम्स में है, वन टू। तो ये क्योंकि इसने दो कॉलम्स को, एरिया को कैप्चर किया है, इसलिए हम यहाँ पर देंगे Colspan इक्वल टू टू। लेकिन ध्यान ये रहे कि यहाँ पर एक दो तीन, तीन सेल्स थे। जब आप Colspan टू यूज करोगे और नीचे एक टी एच यूज करोगे तो ये मिलाकर दोनों, तीनों को, ये दोनों को मिलाकर तीन हो गए, दो कॉलम्स इसके और तीसरा कॉलम ये। तो इसलिए नेक्स्ट टी आर में आपको तीन सेल्स देने पड़ेंगे। Okay, I hope this is clear. Next हमारा है Table Caption. समटाइम्स आप टेबल का कैप्शन देना चाहते हो तो टेबल एलिमेंट के जस्ट बाद आप कैप्शन इस तरीके से लिख सकते हो, वो कैप्शन आपके टेबल के टॉप पर डिस्प्ले हो जाएगा। ऑल राइट, तो ये एक्सरसाइज आ गया, एक्सरसाइज आप कर लीजिएगा। नेक्स्ट हम चलते हैं HTML table के अंदर हम पैडिंग और स्पेसिंग को समझते हैं। देखिए जो हमारा Table है, Table के अंदर बेसिकली क्या होता है, सेल्स होते हैं, है ना। तो ये देखिए सेल्स के अंदर कंटेंट लिखा होता है। तो ये जो सेल है जिसमें हेलो लिखा हुआ है, उसके बीच और ये जो ऊपर ये सेल का जो कॉर्नर है, इसके बीच में देखिए यहाँ पे स्पेस है। ये मेरा माउस दिख रहा होगा आपको, लेकिन इस वाले एग्जाम्पल में इस सेल के चारों तरफ स्पेस नहीं है, वो डब्बा बंद है। तो बाय डिफॉल्ट पैडिंग होती है जीरो। तो कभी भी आपके Table में सेल जो होता है कुछ इस तरीके का होता है। लेकिन एक सेल और दूसरे सेल के बीच में यहाँ पे आप स्पेस देख रहे हो, तो this is called cell spacing, cell के बीच में स्पेसिंग, और this is called cell padding, cell के, अ, सेल और सेल के बॉर्डर का कंटेंट और उसके बॉर्डर के बीच में स्पेसिंग को पैडिंग कहते हैं। तो देखिए सबसे पहले हम पैडिंग समझ लेते हैं। इस एग्जाम्पल में देखिए हमने पैडिंग दी है पंद्रह, तो यहाँ जिल जो लिखा हुआ है इनके बीच में ये पंद्रह पिक्सल का पैडिंग है। अब देखो यहाँ मैं पंद्रह की जगह इसको मैं पैंतीस कर देता हूँ, थर्टी फाइव, और रन करता हूँ। तो अब देखिए ये जो स्पेस है, ये स्पेस जो टेक्स्ट और बॉर्डर के बीच में स्पेस है वो बढ़ गया। Okay, so this is called padding. Next example हम देख लेते हैं सेल स्पेसिंग का। ओके, तो ये अब देखिए पहले पैडिंग का एक और एग्जांपल है। पैडिंग जो है आप चारों तरफ से अलग-अलग दे सकते हो। बाय डिफॉल्ट अगर आप पैडिंग दोगे तो वो चारों तरफ ले लेगा। चारों तरफ का मतलब टॉप, बॉटम, लेफ्ट और राइट। लेकिन आप चाहो तो अलग-अलग स्पेसिफाई कर सकते हो कि टॉप में तो दस पिक्सल हो लेकिन बॉटम में ज़्यादा हो बीस पिक्सल। चलिए इस एग्जाम्पल को भी दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर आप देखो, यहाँ पर अगर सपोज मैं पैडिंग बॉटम को ज़्यादा बढ़ा देता हूँ समझने के लिए, साठ कर देता हूँ, तो अभी देखिए इतना है, रन करता हूँ तो ये देखिए ये जिल के ऊपर तो स्पेस कम है लेकिन नीचे आपका काफ़ी ज़्यादा स्पेस हो गया है। तो इस तरीके से हम पैडिंग अलग-अलग दे सकते हैं। सेल स्पेसिंग जैसा मैंने बताया था वो देख लेते हैं एग्जाम्पल में। अब देखिए ये एक सेल था, ये एक सेल है, ये एक सेल है, इनके बीच के स्पेसिंग को बढ़ाने के लिए हम बॉर्डर स्पेसिंग यूज कर सकते हैं। अब इसको तीस से मैं अगर दस करूंगा तो ये चिपक जाएंगे, ये देखिए ये चिपक गए। तो कुछ इस तरीके से जब आपको सेल्स के बीच में स्पेस देना है तो सेल स्पेसिंग यूज करोगे आप यूजिंग बॉर्डर स्पेसिंग, अदरवाइज आप पैडिंग यूज करोगे। ठीक है, पैडिंग यूज करोगे सेल और उसके बॉर्डर के बीच में, कंटेंट के बीच में डिस्टेंस को बढ़ाने के लिए। तो I hope this is also clear to you. अब हम डायरेक्टली चलते हैं Colspan और Rowspan के थ्रू कैसे कैसे हम डिजाइन्स बना सकते हैं। ये देखिए यहाँ पर आप देख सकते हो कि ये जो नेम है दो कॉलम्स के बीच दो कॉलम्स के पूरे स्पेस को कवर कर रहा है, तो यहाँ पे हम लगाएंगे Colspan. लेकिन यहाँ पर आप देखो ये जो अप्रैल वाला जो सेल है इसमें सिंगल कॉलम है, देखिए ऊपर से नीचे देखिए सिंगल कॉलम है, माउस को देखिए, लेकिन रो कितने हैं, एक और ये दो और ये तीन, तीन रो और एक कॉलम को मिलाकर बनाया गया है। तो वन को तो हम मेंशन नहीं करते, लेकिन तीन रो है तो रो स्पैन थ्री हो जाएगा। ठीक है, तो ये पहले वाला, ये पहले वाले एग्जाम्पल में Colspan टू है, दूसरे वाले एग्जाम्पल में रो स्पैन टू है। ठीक है, तो रो स्पैन वाले को एग्जाम्पल को मैं यहाँ पर दिखा देता हूँ अलग से। यहाँ देखिए, यहाँ पर इसने दो रो को कवर किया है फोन ने, तो फोन जो लिखा होगा, फोन के आगे आप लिखोगे रो स्पैन इक्वल टू टू। तो देखिए ये हो गया आपका रो स्पैन और Colspan, और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है जब आप एक स्ट्रक्चर डिफाइन करते हो। ठीक है, यहाँ पर एक इसको भी मैं आपको बता देता हूँ। अब आप सोचो जरा, ये फिएस्टा जो है इसमें रो कितने हैं, कॉलम कितने हैं। देखिए कॉलम तो है दो, वन और ये वन टू, दो कॉलम्स है फिएस्टा के, और रो कितने हैं, वन टू। तो इसका इस वाले एग्जांपल में फिएस्टा जब आप बनाओगे, आप ट्राई करना, इसमें वैसे होगा Colspan भी टू होगा और रो स्पैन भी टू होगा। तो ये आप एग्जाम्पल ट्राई करना, अगर प्रॉब्लम होती है तो आप कमेंट में मेरे से पूछ लेना। चलिए नेक्स्ट हमारा है Table की स्टाइलिंग। अब Table जो है बनाना तो हमने सीख लिया, अगर हम इसे अलग-अलग अच्छे डिजाइन्स बनाना चाहते हैं Table के, तो with small tricks CSS के हम बहुत अच्छे-अच्छे डिजाइन्स दिखा सकते हैं। तो देखिए जैसे यहाँ जेब्रा स्ट्राइप्स का हमने इफेक्ट दिया है Table में, इसको करने के लिए हम यूज करते हैं टी आर कॉलम। ठीक है, बेसिकली एक सेलेक्टर होता है सीएसएस के अंदर जिसे कहते हैं एनथ चाइल्ड। एनथ चाइल्ड या तो रो वाइज हो सकता है या तो कॉलम वाइज। यहाँ पर हमने बताया है इवन, इवन, इवनली जो होते हैं ना टू फोर सिक्स एट, उनमें हमें क्या करना है, उन, उन, उन रो में टी आर मतलब टेबल रो, और टी आर के अंदर इवन रोज, इवन रोज मतलब सेकंड वाला, फोर्थ वाला, सिक्स्थ वाला, उसके कलर को ब्लू कर दो। तो बाय डिफॉल्ट आपका व्हाइट हो गया, white blue white blue white blue, कुछ इस तरीके से आपका जेब्रा स्ट्राइप्स बन जाएंगे। तो देखिए बिल्कुल सिंपल सीएसएस ट्रिक्स के थ्रू हम बहुत अच्छे अच्छे डिजाइन्स को क्रिएट कर सकते हैं। अब यहाँ देखिए, यहाँ पर Vertical Zebra Stripes बनाए गए हैं, तो यहाँ पर हम टी आर की जगह टी डी और टी एच इनके अंदर, अ, हम कलर दे देंगे। तो टी डी कैसे स्टार्ट होता है, देखिए टी डी स्टार्ट होता है वन टू थ्री फोर, लेकिन टी आर कैसे स्टार्ट हो रहा था, देखिए one second row third row fourth row. तो अब क्योंकि अब वर्टिकल हम यूज करना चाहते हैं तो हम टी डी और टी एच पे लगा देंगे। तो यहाँ पे देखिए सेकेंड कॉलम फोर्थ कॉलम पे ब्लू कलर हो गया और ये आपका वर्टिकल में जेब्रा स्ट्राइप्स बन गए।
अब हम दोनों को कंबाइन भी कर सकते हैं, वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल को। और यहाँ पर देखिए टी आर में भी हमने कलर दे दिया और टी एच और टी डी में भी दे दिया। तो कुछ इतना अच्छा प्यारा सा Table आपका बन गया, ठीक है। और बहुत ही बेसिक अगर आपको Table चाहिए तो ये देखिए कितना बेसिक Table है, सिर्फ बॉटम में आपका बॉर्डर है, उसके लिए हम यूज करेंगे बॉर्डर बॉटम, ठीक है। बॉटम में हम बॉर्डर दे देंगे, डी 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 आपका कलर कोड है। कलर वाले ट्यूटोरियल में मैंने इसको बताया था क्या होता है, कैसे यूज करते हैं हेक्स कोड को। अगर वो क्लियर नहीं हो तो आप कलर्स वाले मेरे ट्यूटोरियल को देख लीजिएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कितना प्यारा सा Table बना दिया गया है एक सिंपल से सी एस एस प्रॉपर्टी के थ्रू। यहाँ देखोगे अगर आप, तो जैसे आप माउस ओवर कर रहे हो तो इसका बैकग्राउंड कलर चेंज हो जा रहा है। तो इसके लिए हम यूज करते हैं होवर सेलेक्टर। तो टी आर के अंदर जैसे हम होवर करेंगे, मतलब माउस ओवर जाएगा, तो इसका बैकग्राउंड कलर चेंज हो जाएगा। तो देखिए बिल्कुल छोटे-छोटे सी एस एस के थ्रू हम कितने प्यारे-प्यारे Table के डिजाइन्स बना सकते हैं। अब लास्ट हमारा है Table का Colgroup. अब देखिए ये जो Table है इसमें हम चाहे तो अलग-अलग, जैसे ये एक दो तीन चार पाँच छः सात, सेवन कॉलम्स का एक Table है। इसमें हम चाहते हैं कि पहले दो कॉलम्स को एक अलग से ग्रुप करके अलग से डिजाइन देना। तो इसके लिए हम करते हैं Colgroup, दो कॉलम्स को ग्रुप कर दो, चार कॉलम्स को ग्रुप कर दो। तो इस एग्जाम्पल में देखिए हमने कॉलम को ग्रुप किया है, तो दो कॉलम्स ग्रुप हो गए। कॉल, ठीक है, Colgroup के अंदर हमने कॉलम में स्पेसिफाई किया कितने कॉलम्स को ग्रुप करना है, स्पैन इक्वल टू टू, तो दो कॉलम्स को ग्रुप कर दो। तो क्या करना है, क्या स्टाइल करना है, बैकग्राउंड कलर ब्लू कर दो, तो वो ब्लू हो जाएगा। अब देखिए ये Table के अंदर कुछ लिमिटेड सी एस एस प्रॉपर्टीज होती है जो हम यूज कर सकते हैं, जिसमें विड्थ होता है जो हमने किया, एक विजिबिलिटी होता है, बैकग्राउंड होता है और एक बॉर्डर होता है, ठीक है। तो अब हम देखते हैं Multiple Col Elements. अब यहाँ पर देखिए टोटल हमारे पास, इस एग्जाम्पल को ही दिखा देता हूँ मैं। यहाँ देखिए एक दो तीन चार, वही से-, सेवन कॉलम्स वाला आपका Table है। आप चाहते हो पहले दो कॉलम्स में ब्लू और तीन कॉलम, नेक्स्ट के तीन कॉलम्स में क्या हो जाए, पिंक हो जाए। तो यहाँ पर आप Colgroup यूज करोगे और पहले के दो कॉलम्स को Colspan टू से स्पेसिफाई करोगे, उसके नेक्स्ट तीन को Colspan थ्री से करोगे और दोनों के अलग-अलग कलर दे दोगे। तो इस तरीके से आप कितना प्यारा सा इफेक्ट बना सकते हो यूजिंग Colgroup, ठीक है। अब Empty Colgroup, अब Empty Colgroup का मतलब क्या है, समटाइम्स आप बीच में देना चाहते हो कि पहले तीन में तो हम कोई डिजाइन नहीं करना चाहते, लेकिन चौथे और पांचवें में करना चाहते हैं। तो इसके लिए हम पहले एम्प्टी करने के लिए Colspan थ्री कर देंगे। तो पहले के तीन कॉलम्स में तो कुछ ना हो, लेकिन लास्ट उसके बाद वाले जो दो कॉलम्स है उसका बैकग्राउंड कलर पिंक हो जाए। तो बहुत ही सिंपल सिंपल ट्रिक्स है दोस्तों, इसको करके आप आसानी से ये चीज़ें कर सकते हो। समटाइम्स आपको Table तो आपने बना दिया, उसको हाइड करना है, तो हाइड को हाइड करने के लिए हम यूज करते हैं विजिबिलिटी कोलैप्स। तो विजिबिलिटी, विजिबिलिटी कोलैप्स यूज करने से ये हमारा जो Table है एक दो तीन चार सात में से तीन कॉलम्स को हमने यहाँ पर कोलैप्स कर दिया। देखिए दो के बाद नेक्स्ट के जो तीन कॉलम्स हैं, संडे देखिए मंडे ट्यूसडे तो हो गया, वेडनेसडे थर्सडे और फ्राइडे, उनको हमने कोलैप्स कर दिया, विजिबिलिटी कोलैप्स। तो देखिए Table तो है लेकिन ये दिखेगा नहीं आपको। तो I hope आपको ये Table Colgroup भी समझ में आ गया और इस तरीके से हमारा HTML table का कंप्लीट ट्यूटोरियल कंप्लीट हो गया। तो इस लेक्चर में आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा कि HTML table क्या होता है, इसके अंदर कौन-कौन से एलिमेंट्स होते हैं, पैडिंग क्या होता है, स्पेसिंग क्या होता है। और अगर इस वीडियो को आप अच्छे से समझ लेते हो, प्रैक्टिस कर लेते हो, तो इन फ्यूचर, क्योंकि ये HTML table बहुत ही इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है, कभी भी आपको प्रॉब्लम नहीं आने वाली है वेब डेवलपमेंट में। तो चलिए मिलता हूँ अगले ट्यूटोरियल में। Thank you.